तो देखो भाई, कटारिया का बाहर जाना वो बिल्कुल तय था, क्योंकि अब की बार होती वोटिंग और वोटिंग के हिसाब से जो कटारिया था भाई ट्रॉफी एक तरफा उठा लेता, यानी कि सभी बंदों के वोट एक तरफ और कटारिया के वोट एक तरफ। तो इस करके जो बिग बॉस ने पूरा गेम रचा, पता हूँ कैसे रचा कि देखो पहले तो घर वालों से पूछा गया, पूछा इसलिए गया क्योंकि जो कटारिया का ग्रुप था यानी कि विशाल पांडे और शिवानी कुमारी, इन दोनों को पहले ही बार कर दिया गया था, यानी कि ग्रुप पूरा पहले ही तोड़ दिया गया था। तो उस करके इस ग्रुप में कोई था नहीं और बिग बॉस को ये पता ही था कि भाई सबसे ज़्यादा अगर पूछा जाएगा सवाल कि आप घर में किसे नहीं देखना चाहते, तो अरमान और साई केतन का नाम कौन लेगा, सभी कटारिया का नाम लेंगे, क्योंकि वही जो उनको मैन लग रहा है कि भाई ये जीत सकता है। तो उसी करके जो है तीन बंदों ने, कृतिका ने, अरमान ने और साई केतन ने, तीनों ने जो है भाई कटारिया का नाम लिया। रणवीर ने, चार बंदों ने कटारिया का नाम लिया और सिर्फ दो बंदों ने ही जो है अरमान और नेजी का नाम ली, उसका नाम लिया भाई साई केतन का। तो ये क्लियर पहले ही दिख रहा था। अगर अभी नहीं निकलते तो वोटिंग अब स्टार्ट हो गई बिग बॉस की, तो उसमें पता चल जाता कि भाई एक तरफा जो है कटारिया है ही है, उसको कोई नहीं हरा सकता अगर वो फेयर गेम खेलता बिग बॉस तो। लेकिन भाई ऐसा नहीं हुआ, कटारिया का जो बाहर कर दिया गया। और अब बात करते हैं भाई इसमें से कौन जो है ट्रॉफी उठा सकता है। तो भाई मेरे को कुछ ऐसा ऐसा ट्विस्ट आया कहानी में कि किसी ने सोचा ही नहीं था। बिग बॉस की ट्रॉफी की जो कहानी है उसमें ऐसा ट्विस्ट आएगा।